दोस्तों Amazon कंपनी आज 1.6 ट्रिलियन डॉलर की कंपनी बन चुकी है। आज आप Amazon से सामान खरीद सकते हैं, लेकिन क्या आपको पता है Amazon पहले बुक्स बेचा करता था? 1995 में इन्होंने अपनी वेबसाइट लॉन्च करी थी और दिसंबर 1996 तक इनके पास 1.8 लाख कस्टमर बेस बन चुका था। 1997 तक आते आते इनका रेवेन्यू 147 मिलियन डॉलर हो गया था। 1998 में Amazon एक पब्लिक कंपनी बन गई और 1999 तक Amazon का रेवेन्यू 600 मिलियन डॉलर तक पहुँच गया। ये सस्ते दाम पर किताबें बेचा करते थे और मिलियंस ऑफ़ बुक्स इनके स्टोर पर अवेलेबल थी। अच्छी बुक्स के कारण ज़्यादा कस्टमर इसे यूज़ करने लगे। ज़्यादा कस्टमर होने के कारण सेलर्स अच्छी अच्छी किताबें इस वेबसाइट में डालते। इससे Amazon को प्रॉफिट होता और Amazon अपना सारा पैसा इसकी वेबसाइट को सुधारने में खर्च कर देता। 1998 में Amazon ने इसमें वीडियो गेम्स और म्यूज़िक बेचना भी स्टार्ट कर दिया।
साल 1999 में टाइम मैगजीन के पर्सन ऑफ the year कहलाए जेफ बेजोस।
जैसे जैसे Amazon में कस्टमर जुड़ने लगे, वैसे ही Amazon को स्टोरेज की कमी पड़ गई। तो यहाँ पर जन्म होता है AWS का, Amazon web services. 40 percent profitability इसी सर्विसेज़ से आती है Amazon को। दुनिया की टॉप कंपनी जैसे नेटफ्लिक्स, पिंटरेस्ट, लिंक्डइन, फेसबुक, ये इसी Amazon वेब सर्विसेज़ का इस्तेमाल करती हैं। 2007 में पहला किंडल लॉन्च किया गया, जिसे हम बुक ई रीडर भी कहते हैं। जेफ बेजोस ने फैसला किया कि ई रीडर एक ज़ीरो प्रॉफिटेबल डिवाइस रहेगा, यानी जितना खर्चा इस टैबलेट को बनाने में आता है उतने में ही इसे बेचा जाएगा। लेकिन इसके पीछे एक रीजन था। किंडल में आप उसी बुक को पढ़ सकोगे जिसे आप Amazon बुक स्टोर से खरीदोगे, तो इनडायरेक्टली Amazon इससे पैसा कमाएगा ही।